सुगम संस्कृतम भाग एक। पाठ है हमारा फोर्टीन, मधुरा प्रभात वेला। मधुर प्रभात होता सुबह का समय। सुबह का समय जो होता है वह बहुत ही अच्छा होता है, मधुर होता है। तो इकारांत पुल्लिंग का इसमें प्रयोग किया गया है। एक बार पहले हम शब्द शब्दार्थ पढ़ते हैं इसके। तो शब्दार्थ देखिए, रवि ही सूर्य, आकाशे आकाश में, अंधकारः अंधेरा, रवेः सूर्य का, बिंबम गोला, चित्तम मन को, सूर्योदय सूर्य के उदय होने पर, पक्षिणः पक्षी, कलरवम चहचहाना, पशुः पशु, जीवाः प्राणी, स्वकार्येषु अपने कार्यों में, संलग्नाः लगना, अर्घ्यम अर्घ या पवित्र जल, प्राणिषु प्राणियों में, चैतन्यम चेतना, नक्षत्राणि नक्षत्र, प्रकाशम प्रकाश, अस्तः असत्य से, तमसः अंधेरे से, उदयति उदय होता है, नश्यति नष्ट होता है, हरति दूर करता है, नमन्ति नमस्कार करते हैं, यच्छन्ति देते हैं, विन्दन्ति पाते हैं, नमामः नमस्कार करते हैं, गायामः गाते हैं, गमय ले चलो, अन्य दूसरे, माँ मुझे। अब ये शब्दार्थ हमने पढ़े हैं, इसमें संज्ञा पदानी भी थे, क्रिया पदानी भी थे और अन्य पद भी थे। <clears throat> तो अब लेसन की हिंदी देखते हैं। अहो मधुरा एषा प्रभात वेला, अरे यह सुबह का समय तो बहुत क्या है, मधुर है। अरे यह सुबह का समय मधुर है। एषा प्रातःकालीन रवि अस्ति, यह प्रातःकालीन का रवि होता सूर्य, प्रातःकालीन का सूर्य है। रवि आकाशे उदयति, रवि यानी सूर्य आकाश में उदय होता है। अंधकार है नश्यति, जब सूर्य निकलता है क्या होता है, अंधकार खत्म हो जाता है ना, तो अंधकार को नष्ट करता है। इससे क्या होता है, सूर्य निकलता है तो अंधकार नशित, अंधकार है नश्यति, अंधकार नष्ट हो जाता है। रवे सुंदरम बिंबम कस्यचितम न हरति, सूर्य से सूर्य का सुंदर बिंब या गोला किसके हृदय को नहीं हरता। सूर्य का सुंदर बिंब किसके हृदय को नहीं हरता, यानी सबको अच्छा लगता है सूर्य जब निकलता है तो।
सूर्योदय चटकाः कूजन्ति, सूर्य के उदय होने पर चिड़िया कूजती हैं, पक्षी चहचहाने लगते हैं ना जब सूर्य होते हैं, उदय होता है, सूर्य निकलता है, सुबह होती है, प्रातः काल का समय होता है तो पक्षी भी चहचहाने लग जाते हैं। जो सूर्य उदय होता है, सूर्य उदय होने पर चिड़िया कूजती हैं, चहचहाती हैं। पक्षिणः कलरवम कुर्वन्ति, पक्षी कलरव करते हैं यानी शोर करते, आवाज करते हैं। पशुः इतस्ततः भ्रमन्ति, और जो पक्षी हो, पशु होते हैं वे भी इधर उधर घूमते हैं, पक्षी भी इधर उधर घूमने लग जाते हैं। सर्वे जीवाः स्वकार्येषु संलग्ना भवन्ति, सभी जीव, सभी प्राणी अपने अपने कार्यों में लग जाते हैं, अपना अपना कार्य करने के लिए लग जाते हैं। जनाः रविम नमन्ति, लोग रवि सूर्य को नमन्ति नमस्कार करते हैं, करते हैं ना लोग सूर्य को नमस्कार, लोग सूर्य को नमस्कार करते हैं। अन्य च रवये अर्घ्यम यच्छन्ति, और दूसरे कुछ लोग क्या करते हैं, सूर्य को अर्घ्य देते हैं यानी जल देते हैं। रवि, इसमें चतुर्थी विभक्ति किस लिए आई, क्योंकि यहाँ पर अर्घ्य दिया जाता है, किसी को कुछ दिया जाए तो उसमें किसका प्रयोग होगा, चतुर्थी का। और दूसरे क्या करते हैं, सूर्य को जल देते हैं। रविणा एव प्राणिषु चैतन्यम आगच्छति, सूर्य से प्राणियों में चैतन्य आता है। चैतन्य आता है, क्या आता है चैतन्य, एक चेतना सी, जान सी आती है। सूर्य से ही प्राणियों में जान आ जाती है, चेतना आ जाती है, एक अलग सा जोश पैदा हो जाता है कि मैं अब सूर्य निकल गया, मैं अपना काम करना शुरू करूं। आश्चर्यम रवेः एव चंद्र आदि नक्षत्राणि प्रकाशम विन्दति। आश्चर्य है क्या रवि से ही, सूर्य से ही चंद्रमा, दिन और नक्षत्र प्रकाश पाते हैं। किससे? सूर्य से ही चंद्रमा, दिन, चंद्रमा आदि और नक्षत्र आदि प्रकाश पाते हैं। धन्य है एषः रवि, धन्य है यह सूर्य। कौन है धन्य? सूर्य, जिससे इतने काम होते हैं। हे रवे वयम नमामः गायामः च, हे सूर्य हम नमस्कार करते हैं और गाते हैं, हम नमस्कार करते हैं और गाते हैं। अस्तो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय। अस्तो मा सद्गमय, हे माँ, हे सूर्य को ही कहते कि मुझे असत से सत की ओर ले चलो, मुझे असत्य से, अस्तो असत्य से माँ मुझे सत की ओर गम्य ले चलो। तमसो अंधकार से माँ मुझे ज्योतिर्गम्य, ज्योति प्रकाश की ओर गम्य ले चलो, मुझे असत से सत की ओर ले चलो और अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। तो ये पाठ आपने पढ़ा।
मधुरा प्रभात वेला, इसकी हिंदी भी समझ आ गई होगी, वर्ड मीनिंग भी आपने आ, सुने हैं, तो इनको आपने लर्न करना है। Full lesson complete learn and write करना आपको। Thank you.